दोस्तो गुवाहाटी भारत के असमराजी का सबसे बड़ा नगर है प्रसासनिक रूप से ये कामरूप महानगर जिले में स्थित है गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा पूर्वोत्तर भारत का एक प्रमुक सहर है ये नगर प्राचीन हिंदू मंदिरों के लिए भी जाना जाता है दोस्तो गुवाहाटी रेलवे स्टेशन स्टेशन कोड जी एच वाई गुवाहाटी असम सहर के केंदर में स्थित है ये भारत का पहला पूर्ण रूप से सौर उर्जा से चलने वाला रेलवे स्टेशन है इसे एवन स्रेणी के स्टेशन का दरजा प्राप्त है गुवाहाटी रेलवे स्टेशन के ठीक पीछे असम राज्य परिवहन निगम का बस टर्मिनल है आई एसो प्रमानित रेलवे स्टेशन गुवाहाटी रेलवे स्टेशन को भारत में एवन स्रेणी के रेलवे स्टेशनों में स्वक्षता में 21 स्थान दिया गया है गुआहाटी रेलवे स्टेशन में ट्रेन सम्मंदित पूस्ता छेतु एक तिन्नों पर डायल किया जा सकता है दोस्तों गुआहाटी रेलवे स्टेशन भारती रेलवे के नौर्थ इस्ट फ्रंटियर रेलवे जोन के लुम्डिंग रेलवे डिविजन के अंतरगत आता है सन उनीशों में खोले गए इस रेलवे स्टेशन का विद्यूती करण अक्टूबर 2020 में किया गया था गुआहाटी रेलवे स्टेशन के प्रमुख लाइनों में बरावनी गुआहाटी लाइन, गुआहाटी लुम्डिंग सेक्षन, न्यू बोंगाई गाउं गुआहाटी सेक्षन इत्यादी सामिल है दोस्तों गुआहाटी जंगसन पर यातायाद को कम करने के लिए कामाख्या रेलवे स्टेशन, माली गाउं में सहर का इक और रेलवे स्टेशन है लगवग सभी नई सूरी की गए ट्रेने कामाख्या जंगसन से चलती हैं मेगाले के सिलोंग की ओर ट्रेन सुरू करने के लिए बेल टोला जो की गुआहाटी के दच्छिन भाग में हैं में एक नया रेलवे स्टेशन बनाने की योजना बनाई गई थी गुआहाटी रेलवे स्टेशन पूरी तरह से सौर उर्जा पर चलने वाला भारत का पहला रेलवे स्टेशन बन गया है सौर पैनल लस्थापना परियोजना अप्रेल 2017 में सुरू की गई थी हाल के वर्सों में रेलवे स्टेशन को 100 फीट उचा तिरंगा मिला है और यह उत्तर पूर भारत के किसी भी रेलवे स्टेशन में सबसे उचा तिरंगा है गुआहाटी रेलवे स्टेशन में 80 लोकोमोटीव के लिए कमरे के साथ एक डीजल लोकोमोटीव सेड भी है सेड WDM 3D, WDG 4D, WDG 4 और WDS स्रेनी के इंजिनों को रखा करते हैं सेड WDP 4D लोकोमोटीव को भी रखता है इसके अलावा रेलवे स्टेशन के पास एक कोच रख रखाव परिसर भी है ये स्टेशन पूर्वोत्तर सीमान्त रेलवे का मंडल मुख्याले है यस्वच और हरित वातावरन में यात्री सुविधाय प्रदान करने के लिए राष्ट्रिय ग्रीन ट्रिबूनल से ISO प्रमानन प्राप्त करने वाला भारती रेलवे का पहला रेलवे स्टेशन बन गया है दोस्तों गुआहाटी रेलवे स्टेशन में साथ प्लाटफॉर्म है ये NFR जोन की लंबी दूरी की ट्रेनों को सम्हालता है गूगल ने रेलवायर के साथ मिलकर 2020 में फ्री हाई स्पीड वाइफाई प्रदान किया है हाला के रेल टेल जो की रेलवायर की मूल कंपनी है ने पुष्टी की है कि वह मुफ्थ वाइफाई इंटरनेट सेवाएं प्रदान करना जारी रखेगा गुवाहाटी रेलवायर स्टेशन में यात्रियों के लिए काफी सारे सूधाय है जैसे कि डबल बेड़ेट डिलक्स एसी रिटारिंग रूम विद फ्री वाइफाई टीवी लॉकर चार्जिंग पॉइंट 5-Waded Non-AC Retiring Room with Free Wi-Fi TV Locker, Double-Waded Non-AC Retiring Room with Free Wi-Fi TV Locker, 12-Waded Non-AC Dormetry with Free Wi-Fi TV Locker, Reserved VIP Lounge, Chemist Stall, High-Speed Google Railwire Free Wi-Fi Service, Upper-Class, Lower-Class Waiting Room having Free Wi-Fi, AC, TV, Charging Point, Drinking Water, and Separate Ladies Gents Wash Room, Waiting Room, Wage Non-Wage Food Core, Rest Cafeteria, AB Auto, Vahan Kiosk, FOV with 10X Aiga Escalator, CCTV Surveillance Camera, Clock Room, Baggage Claim इत्यादी सामिल है गुआहाटी रेलवे स्टेशन में मौजूद इतने हाई-टेक सुविधाओं के लिए एक लाइक तो बनता है बात अगर ट्रैफिक की करें तो मैं आपको बता दू कि गुआहाटी रेलवे स्टेशन से रोजाना लगभग सी हजार पैसेंजर्स आना और जाना किया करते हैं वही ट्रैनों के परचालन के बारे में आपको बता दें कि गुआहाटी रेलवे स्टेशन पर पैसर ट्रैने रुखती हैं जबकि करमसा 35-35 ट्रैने यहां से खुलती हैं जिनका कि यहां पर लास्टेस टॉपेज हैं गुआहाटी रेलवे स्टेशन के आसपास यात्रियों के रुखने के लिए कई सारे सांदार होटल्स मौजूद हैं जिन में मुखे रूप से होटल सुखमनी 170 मीटर होटल एरोमा 190 मीटर होटल प्रिंस 200 मीटर होटल महराजा 340 मीटर इत्यादी सामिल हैं दोस्तों गुआहाटी रेलवे स्टेशन के समेप घूमने योग्यस्थानों में कामाख्या मंदेर उमानन्दा मंदेर असम स्टेट म्यूजियम स्रीमांता संकर देव कलाचेत्र गुआहाटी प्लैनेटेरियम बसिष्ट आस्रम और मंदीराधी सामिल हैं गुआहाटी रेलवे स्टेशन और गुआहाटी बस स्टेट के बीच की दूरी नौद असमलों नौ किलोमीटर है गुआहाटी रेलवे स्टेशन से गुआहाटी बस स्टेट तक यात्रा करने में 38 मिनट का समय लगता है गुआहाटी के विवस्थित लोकप्रिय गुपिनाथ बोर्दोलोई अंतराष्टे हवाई अड़ा 23 किलोमीटर दूर से सहर में प्रवेश करने के लिए एक टैक्सी साजा टैक्सी हवाई अड़े बस साजा टैक्सी प्रतिवक्तिकार 1500 से 500 रुपए के लिए खर्च आता है आप अपने मोबाईल आधारित एप के माध्यम से उबेर को भी कॉल कर सकते हैं और सहर या हवाई अटे के वितर 10 रुपए प्रति किलोमीटर से कम की आराम दायक एयर कौन सवारी का अनन ले सकते हैं कचारी बस स्टैंड से कई स्थानी गंताओं के लिए बसे रवाना होती हैं तो दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपको गुवाहाटी रेलवे स्टेशन की कुछ रोचक फैक्ट्स के बारे में बताया है आसा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो दोस्तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आये हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, सेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे आज के लिए बस इतना ही कल आप से फिर से मुलकात होगी एक नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिन, जैभारत, राधे राधे बड़ियो में राधे बस्थ चैनल को जामा से मुलकात है क्या है झाल झाल